लेकिन मेरा आपसे आग्रह है कि अब तक जो कुछ भी चर्चाएं डिस्कसन हुआ है उसमें सभी राज्जी इन्वाल है अपसर लेवल पर इन्वाल है दुनिया के अनुभवों को भी शेयर लेकिन फिर भी मुख्मंत्रियों का अपना एक विशेश अनुभव होता है पॉब्लिक लाइफ में काम करने वाले लोगों की एक विशेश द्रस्टी होती है क्योंकि इन चीजों को अगर आपके सुझाओं मिलेंगे तो मेरा अग्रह है कि आप लिखीत में अगर हो सके उतना जल्दी क्योंकि आज भी कुछ अच्छे मुद्धे उठाए सबने को यह हो यह हो यह हो इससे विजादा होंगे यह अकर मिल जाएंगे तो हमें अपनी स्ट्रेजी वरकाउट करने में सुखीत आओगी और यह कोई किसी पे थोप नहीं सकता है बारत सरकान निर्णे करेंगे हम यह करेंगे और राज्य सरकार ऐसा नहीं हो सकता हम सबको मिलकर के ही इस चीज को आगे बढ़ाना पड़ेगा और इसलिए सबके विशों का बड़ा महत्वा है कोरोना संक्रमन से जुड़े जो प्रेजिंटर्शन हुए उनमें भी काफी जानकारियां उभर कर आई है आज मैं प्रारम में कुछ मुख्यमेंत्रियों से बात की थी जहारा स्थिती जरा बिगड रही है जहां तक वैक्षिन का थवाल है वैक्षिन की स्थिती और डिस्टिपिशन को लेकर भी जो कुछ भी चर्चाय हुई है एक प्रकार से वीडिया में जो चलता है वो अलग चीज होती है हमें तो इन चीजों को ऑथन्टिकली ही आगे बढ़ना पड़ेगा क्योंकि हम सिस्ट ताकत से लड़ने की थी लेकिन देश के संगधित प्रयासों ने इस चनोती से मुकाबला किया नुक्षान को कम से कम रखा आज रिकवरी रेट और फेटरलिटी रेट दोनों ही मामलों में भारत दुनिया के अधिकतर देशों से बहुत संभली हुई स्थिति में हैं हम सभी के अथक प्रयासों से देश में टेस्टिंग से लेकर ट्रीटमेंट का एक बहुत बड़ा नेटवर्क आज काम कर रहा है इस नेटवर्क का लगातार विस्तार भी किया जा रहा है पी-एम कैर्स के माध्यम से ऑक्सीजन और वेंटिलेटर सुपलब्द कराने पर भी विशेश जोर है कोशिच यह है कि देश के मेडिकल कॉलेश और जिला अस्पतालों को ऑक्सीजन जनरेशन के मामले में सेल्फ सेफिजन बनाया जाए इसलिए अभी 160 से जादा नए उक्सीजन प्लांट के निर्मान की प्रक्रिया अल्रेडी शुरू की गई है पी-एम कैर्स फंड से देश के अलग-अलग अस्पतालों को हजारों नए वेंटिलेटर से मिलने भी सुरिश्चित हुए है वेंटिलेटर्स के लिए पी-एम कैर्स फंड से दोहजार करोड रुपे अल्रेडी स्विक्रूत किये गए है सत्यों कोरोना के मुकाबले के बीते आट-दस महिने के अनुभवों के बाद देश के पास परियाप्ट डेटा है कोरोना के मैनेजमेंट को लेकर एक व्यापक अनुभव है आगे की रणनीती बताते समय हमें बीते कुछ महिनों के दोरान देश के लोगों ने हमारे समाज ने कैसे रिक किया है कैसे रिस्पॉन किया है मुझे लगता है इसको भी हमें समयना होगा तिक कोरोना क्या दोरान भारत के लोगों के वहवार भी एक तरह से अलग-अलग चरणों में रहा है और अलग-अलग जगा पे अलग-अलग रहा है जैसे हम मोटा-मोटा देखे तो पहला चरण था बड़ा डर था, खौप था किसी को यह समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो जाएगा और पूरी दुनिया का है हाल था हर कोई पैंडिमिक में था और उसी हिसाब से हर कोई रियक कर रहा था हमने देखा प्रारम में आत्मत्या तक की घटना घटी दी पता चला कोरोना हुआ तो आत्मत्या कर दी इसके बाद धेरे धेरे दुसरा चरण आया दूसरे चरण में लोगों के मन में भाई के साथ साथ दूसरों के लिए संदे भी जूड़ गया उनको लगना कि इसको करोना हो गया मतलब कुछ गंबीर भाबला है दूर भागो एक प्रकार से घर में से भी नफरत का माहूल बन गया और बीमारी की वजह से समाज में कटने का डर लोगों को लगने लगा इस कारण करोना के बाद कई लोग संक्रमन को छिपाने लगे उनको लगा कि यह तो बताना नहीं चाहिए है कुछ समाज में मैं कट जाओंगा अब उसमें से भी हम देरे देरे समझे लोग भाग आए तीसरा चरण हो सुरुआ और तीसरे चरण में लोग कापी हद तक संबलने लगे अब संक्रमन को स्विकार रेगे लगे और एनाउस भी करने लगे मुझे तकलिव है मैं आइसोलर कर रहा हूं मैं कोरोंटाइल कर रह और हमने देखा कि लोग एलेट भी होटने लगे और इस तीसरे चरण के बाद हम चौथे चरण में पहुंचें जब कोरोना से रिकवरी का रेड बढ़ा तो लोगों को लगता है कि यह वाइरस नुक्सान नहीं कर रहा है यह कमजोर हो गया है बहुत से लोग यह भी सोचने लगे हैं कि अगर बिमार हो भी गए तो ठीक हो जाएंगे इस वज़े से लाप और वाइव का यह स्टेज बहुत बड़ा व्यापक हो गया है और इसलिए मैंने हमारे त्योहारों के शुरुवात में ही स्पेशली राष्ट के नाम संदेश द बरती है क्योंकि कोई वैक्सिन नहीं है दबाई नहीं है हमारे पास एक ही रास्ता बचाएं हम हरे को कैसे अपने अपने आप बचाएं और हमारी जो गल्तियां हुई वही एक खत्रा बन गया थोड़ा डिलाया गई इस चौथे चरण में लोगों को को कोरोना की गंब्र ग अपने प्रयासों को जड़ा और गती देनी हुई है टेस्टिंग हो कन्फरमेशन, कॉंटक टेसिंग, डेटा इन सारी जूड़ी किसी भी तरह की कमी को हमें सरवोच्य प्रास्तिकता देते हुए उसको ठीक करना होगा पॉजिटिविटी रेट को पांच परसं के दायरे मे लाना ही होगा और मैं मानता हूँ छोटी-छोटी काई ओपर कही है कि एक क्यों बढ़ा, आधा क्यों बढ़ा, दो क्यों बढ़ा, हम राज्य के स्केल पर चर्चा करने के बजाए, अब जितनी लोकलाइज चर्चा करेंगे, शायद हम एड्रेस जल्दी कर पाएंगे, दू की मॉनिटरिंग जादा बहतर तरीके से करनी होगी, आप भी जानते हैं कि अगर वहाँ थोड़ी भी डिलाई रही, तो मरीज बहुत गंबिल सिती में अस्पताल आता है, फिर हम बचा नहीं पाते हैं, जो गाउं है, कमुनिटिटी के सर्फ और हेल सेंटर हैं, उनको भी हम जादा एक्विप करना ही होगा, गाउं के आजबाद भी इन्फासेक्टर ठीक रहे, ऑक्सीजन की सप्लाई परियाप्त रहे, यह हमें देखना होगा, हम लोगों का लक्ष होना चाहिए कि फेटलिटी रेट को एक प्रतिसरत से भी नीचे लाहे, और वो भी मैंने जैसे कह छोटे-छोटे इलाके में देखा जब यह मुर्ति हुई क्यों हुई, जितना इतना फोकस करेंगे तब सित्य को समाल पाएंगे, और सबसे बड़ी बात, जागुरुपता अभियानों में कोई कमी ना आए, कोरोना से बचाव के लिए जो ज़रूरी मैसेजिंग है, इसके लिए समाज को जोड़े रखना होगा, जैसे कुछ समय पहले हर संगटन, हर प्रभावी व्यक्ति को हमने एंगेज किया था, उन्हें फिर एक्टिव करना होगा, साथिवा आप बलीभादी परिचित है कि कोरोना की वैक्सिन को लेकर इंटरनेशनली और नेशनली किस तरह क की खबर आ रही है, आज दुनिया में भी और देश में भी जैसा अभी आपको प्रेजेंटेशन में पूरा डीटेल बताए गया, करीब-करीब आखरी दौर पर वैक्सिन के रिचर्च में काम पहुंचा है, बारत सरकार हर डवलप्मेंट पर बारीकी से नजर रखे हुए ह हम सब के संपर्ग में भी हैं, और अभी ये तय नहीं है कि वैक्सिन की एक डोज होगी, दो डोज होगी, ये भी तय नहीं है कि इसकी किमत कितनी होगी, उसकी किमत कितनी होगी, ये कैसे होगी, यानि अभी भी इन सारी चीजों के सवालों के जवाब हमारे पास नहीं है, क् जो इसके बनाने वाले हैं, दुनिया में जिस प्रकार की corporate world भी है, उनका भी competition है, दुनिया के देशों के भी अपने अपने diplomatic interest होते हैं, डबली एचो से भी हमें इंतजार करना पड़ता है, तो हमें यह इन चीजों को वैस्विक संदर्ब महीं आगा बढ़ना पड़ेगा। इसके अलावा, global regulators, अन्य देशों की governments, multilateral institutions और साथी international companies, सभी के साथ, जितना संपर्ख बढ़ सके, जितनी रियल टाइम communication हो, इसके लिए पूरा प्रयास एक व्यवस्ता बनी हुई है, साथियो, कोरोना के खिलाब अपने लड़ाई में हमने शरुवात से ही, एक-एक देशवाजी का जीवन बचाने को सर्वोच प्रास्थिक्ता दिए, अब वैक्सिन आने के बाद भी हमारी प्रास्थिक्ता यही होगी, कि सभी तक कोरोना की वैक्सिन पहुँचे, उसमें तो कोई विवाद हो जी नहीं सकता है, लेकि कोरोना की वैक्सिन से जुड हो और सस्टेन यह लंबा चलने वाला है इसके लिए हम सभी को हर सरकार को हर संग्रहन को एक जूट हो करके कोडिनेशन के साथ एक टीम के रूप में काम करना ही पड़ेगा, साथियों वैक्सिन को लेकर भारत के पास जैसा अनुभव है, वो दुनिया के बड़े बड़े देशों को भी नहीं है, हमारे लिए जितनी जरूरी है, स्पीड है, उतनी ही जरूरी है, सेप्टी भी है, भारत जो भी वैक्सिन अपने नागरिकों को देगा, वो हर कर्कालने यानिês कसोडी पर ख़री होगी लिए जहां तक वैक्षीन के डिस्टीबिशन की बाद है तो उसकी तयारी भी आप सभी राज्वों के साथ मिलकर के की जाय कें आधार पर खिर रहे धे वैक्षिन प्रात्मिक पर किस्य लगाई जाएगी हर राज्यों के सुझाव का महत्व इसमें बहुत रहेगा क्योंकि आखिरकर उनको अंदाज है कि उनके राज्य में एक कैसे होगा हमें कितनी अतिरिक्त कोल्ड चोल्ड स्टोरेज की जरूरत रहेगी मुझे लगता है कि राज्यों ने इस पर अभी बल दे करके वबस्ताइं खड़ी कर देना शूरू कर देना चाहिए कहां कहें संभव होगे उसके पैरामिटर्स क्या होगे उस पर हमें यहां से सुचना है तो डिपार्डमेंट को चली गई है लेकिन इसको अब इंप्लिमेंट करने के हमने रेडी रखना पड़ेगा और जरूरत पड़ी तो अत्रिक सप्लाई भी सुनेश्चित की जाएगी और इसका विस्तुर्थ प्लान बहुत जल्द ही राज्यों सरकारों के साथ मिलकर के ताई कर दिया जाएगा हमारी राज्यों के और केंद्र की टीम साथ लगा था और वह बातचीत कर रहे हैं काम चल रहा है कि एंद्र सरकार ने राज्यों से कुछ समय पहले आगरक किया था कि स्टेट लिवर पर एक स्टेरिंग कमीटी और हम स्टेट और डिस्टिक लेवल पर टास्पोर का और मैं तो चाहूंगा कि ब्लॉक लेवल तक हम जितना जल्दी वववस्ताइं खड़ी करेंगे और किसी ने किसी एक व्यक्ति को काम देना पड़ेगा इन कमीटियों की रेगुलर बैटे का हो उनकी ट्रेइनिंग हो उनकी मोनिटरिंग हो जो ओनलाइन ट्रेइनिंग होती है वो भी शुरू हो हमें हमारा रोज मरा के काम के साथ कोरोना से लड़ते लड़ते भी इस एक व्यवस्ता को भी विक्सित तुरंद करना पड़ेगा यह मेरा आगर रहेगा जो कुछ सवाल आपने कहें हैं कौन सी वैक्सिन कितनी किमत में आएगी यह भी तरह नहीं है मुल भारती वेक्सिन अभी दो मैदान में आगे हैं लेकिन बहार के साथ मिलकर के हमारे लोग काम कर रहे हैं दुनिया में जो único बन रही है बेभी मैन्नाईफेक्सिर के लिए भारत को के लोगों के साथ ही बात कर रहे हैं कंपनीओं के साल लेकिन इन सारे विश्व lap mwork जानते हैं कि 20 साल से मान निर्जे कोई दबाई popular हुई है, 20 साल से लाखों लोग उसका उप्योप कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों का उसका rejection आता है, आज भी आता है, 20 साल के बाद भी आता है, तो ऐसा इसमें भी संभव है, निर्णय वैज्ञानिक तराजु पर ही तोला ज चाहिए, हम लोग समाज जीवन की चिंता करते हैं, लेकिन हम सब जानते हैं कि हम कोई वग्यानिक नहीं है, हम इसके expertise हमारी नहीं है, तो हमें दुनिया में से जो व्यवस्था के तहज जो चीज़ आती हैं, आखिर कर उसी को ही स्विकार करना पड़ेगा, और उसको स्विक प्रकार से आप डिलिवरी नीचे तक ले जाएंगे, आप जितना जल्दी बहुत डीटेल प्लान करके लिख करके भेजेंगे, तो निर्ने करने में सुभीदा होगी और आपके विचारों का ताकत इसमें बहुत है, राज्यों का अनुभव बहुत एहमियत रखता है, क्यो अपनी जगा पे हैं, वो काम होना है, करेंगे, लेकिन कोरोना की लड़ाई जराबी धिली नहीं पड़नी चाहिए, थोड़ा सा भी डिलास नहीं आनी चाहिए, यही मेरी आप सब से रिक्वेस्ट हैं, आज मेरी तमिलनाडू और पुड़ीचेरी के मुख्मिंत्रियों से बात करने का मुझे आउसर मिला, आंदर से मैं फोन नहीं कर पाया था सुबे, एक साइकलोन हमारे पूर्वी तड़ पे एक्टिव हुआ है, वो कल साइद तमिलनाडू, पुड़ीचेरी और आंदर का कुछ हिस्सा वहाँ पर आगे बढ़ रहा है, सारी भारत सरकार की टीम में बहुत एक्टिव हैं, सब लोग गए हैं, मैंने आज दो आदर्णी मुख्यमेंतरीजियों से बात की थी, आंदर के मुख्यमेंतरीजियों से अभी इसके बात करूँगा, लेकिन सब के लिए पुरी तरह भारत सरकार और राज सरकारे मिल करके, और पहला काम खाली करव पहला कि झाली को अक् leapूँ हैं, सब दूर्णी मुख्यमेंतरीजियों। पाली कि ढात कि राज सम्ताए सम्ता स्वाय हैं, सब कर खियता appa अवाई्स, यार्णी मुखिझ राजा के नाध।